न्यूज रूम से आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं Special Report, आपके साथ मैं हूं अंजना ओम कश्यप। जिस तरह से सेना ने ऑपरेशन ऑल आउट किया है उसकी वजह से kashmir में अब आतंकी बुजदिली पर उतर आए हैं। जी हां, पुलिस वालों को निशाना बना रहे हैं। तीन पुलिस वालों को पहले उनका अपहरण किया और फिर उनकी हत्या कर दी। पूरे देश का खून खौल रहा है।
आतंकियों की सबसे कायराना हरकत, kashmir में तीन पुलिस वालों की हत्या। हत्या से पहले पुलिस वालों का अपहरण। kashmir की घाटी में आतंक का यह सबसे घिनौना रूप है। कपड़े में लपेटकर जिस शव को ये लोग रोते बिलखते हुए लेकर आ रहे हैं, वो एक पुलिसकर्मी का शव है। उसका गुनाह यह था कि वो देश के लिए काम करता था। उसके सीने पर पुलिस की वर्दी सजती थी और यही वर्दी आतंकवादियों को बर्दाश्त नहीं थी। चौबीस घंटे के भीतर आतंकवादियों ने तीन तीन पुलिसकर्मियों की हत्या कर डाली। इन तीनों पुलिसकर्मियों को आतंकवादियों ने शोपियां के कापरान गांव से गुरुवार देर रात अगवा किया था और फिर जंगलों में ले जाकर उनकी गोली मारकर हत्या कर दी।
And it's a cowardice act. इस तरह के जो तीन लोगों को, तीन हमारे कोलीग हैं जिनको जिनकी शहादत रही है और आपने जैसे देखा उनका रीतलिंग यहाँ पे हुआ। हमें अश्योर करते हैं कि जो इनका जो जो कानून के दायरे में जो भी होता है, that action we will take. At this stage we can only tell you the investigation is on and we shall bring uh, we shall bring the accused to the justice.
आतंक की गोली से शहीद होने वाले इन तीन पुलिसकर्मियों में से एक कांस्टेबल और दो स्पेशल पुलिस ऑफिसर्स शामिल हैं। इन शहीदों में शामिल हैं कांस्टेबल निसार अहमद, एस पी ओ फिरदौस अहमद और एस पी ओ कुलवंत सिंह। निसार अहमद सशस्त्र पुलिस में कार्यरत थे, फिरदौस अहमद रेलवे सुरक्षा में तैनात थे, जबकि कुलदीप सिंह कुलगाम पुलिस में सेवा दे रहे थे। आतंकियों ने पुलिसकर्मी निसार अहमद के भाई फयाज अहमद भट्ट का भी अपहरण कर लिया था, लेकिन कुछ देर बाद उसे छोड़ दिया।
ये कौन होते हैं अवाम में लोगों को इस तरह की धमकियां देने के लिए और बाकी चीजें करने के लिए, और खासतौर के उस सूरत में जब इनके अपने रिश्तेदार खुद नौकरियां कर रहे हैं, तो मुझे लगता है कि इस तरह की हरकत जो है वो गैर वाजिब है, गलत है, गैर कानूनी है और इस तरह की हरकत नहीं करनी चाहिए।
शहीद पुलिसकर्मियों को jammu kashmir पुलिस ने पूरे सम्मान के साथ आखिरी विदाई दी। अभी बी एस एफ जवान की बर्बरता के साथ हत्या का जख्म हरा ही था कि तीन तीन पुलिसकर्मियों की कायराना हत्या की खबर ने पूरे देश का खून खौला दिया। जम्मू में डोगरा फ्रंट ने पाकिस्तान का झंडा जलाते हुए प्रदर्शन किया।
kashmir घाटी में एक बार फिर आतंकवादियों ने पुलिस वालों को अपना निशाना बनाया है।
अभी की घटना में तीन पुलिसकर्मियों को आतंकवादियों ने उनकी निर्मम हत्या कर दी है और इस समय जम्मू में काफी आक्रोश है। इस पूरे मुद्दे को लेकर डोगरा फ्रंट के जो कार्यकर्ता है वो इस समय यहाँ पर प्रदर्शन कर रहे हैं।
jammu kashmir में अब कोई सरकार नहीं है, शासन सीधे केंद्र के हाथ में है। अब तो यह बहाना भी नहीं है कि kashmir में सरकार आतंकवादियों की हमदर्द है, तो फिर आतंकी ऐसे बेलगाम क्यों हो गए हैं? क्यों आतंकवादियों के आगे सेना और पुलिस की सारी नाकाबंदी नाकाम साबित हो रही है? उस पर तुर्रा ये कि सरकार प्रवचन कर रही है।
भाई, आतंकियों की ये हरकतें बरसों से चल रही है। हमारे सेना के जवान हैं, सुरक्षा बल के जवान हैं और वहाँ की पुलिस भी अच्छा मुकाबला कर रही थी और कर रही है, लेकिन पुलिस पर दबाव डालने के हिसाब से उन लोगों ने कुछ पुलिस वालों को ज़्यादा परेशान करने की नीति बनाई है। लेकिन नीति को हम समझ गए हैं और नीति के अनुसार हम भी कार्रवाई कर रहे हैं, हमारे सुरक्षा बल भी कार्रवाई कर रहे हैं।
उधर jammu kashmir में नवनियुक्त राज्यपाल सत्यपाल मलिक ऐसी घटनाओं को आतंकवादियों की बौखलाहट करार दे रहे हैं।
ये सारा ये फ्रस्ट्रेशन है टेररिस्ट का, चूँकि kashmir पुलिस बहुत बहादुरी के साथ और बहुत कमिटमेंट के साथ उनके खिलाफ लड़ रही है, तो उनको डराना चाहते हैं। वो डरने वाली फोर्स नहीं है। I have seen them, they are wonderful soldiers. उनका अभी हमने बहुत सारी सुविधाएं उनकी बढ़ाई हैं।
केंद्र सरकार और राज्यपाल जो भी कहें, लेकिन आतंकवादियों की इसी तरह की कायराना हरकत में अब तक नौ पुलिसकर्मी शहीद हो चुके हैं। ऐसी जानकारी मिली है कि आतंकवादियों की धमकी के बाद घाटी में छह स्पेशल पुलिस ऑफिसर्स और एक कांस्टेबल ने इस्तीफा दे दिया है। शोपियां में तैनात पुलिस कांस्टेबल मोहम्मद इरशाद बाबा ने सोशल मीडिया पर वीडियो जारी कर अपने इस्तीफे का ऐलान किया।
مےٚ چھُ ناو इरशाद अहमद बाबा, مٲلِس چھُ مےٚ नाव मोहम्मद यूसुफ बाबा।
jammu kashmir में आतंकवादियों के डर से पुलिसकर्मियों के इस्तीफे से गृह मंत्रालय तक हिल गया है। गृह मंत्रालय ने ट्वीट कर इस्तीफे की खबरों को गलत बताया। jammu kashmir पुलिस भी इन खबरों को गलत मान रही है।
कि जहां तक ताल्लुक है लोगों का नौकरी का, लोग अपनी जगह पे अच्छे से नौकरी कर रहे हैं और कोई प्रॉब्लम नहीं है।
दरअसल पिछले दिनों हिजबुल मुजाहिदीन के chief operational commander Riyaz Naikoo ने kashmir के पुलिसकर्मियों को धमकी दी थी कि अगर उन्होंने पुलिस की वर्दी नहीं उतारी तो जान से जाएंगे। इसके बाद सात पुलिसकर्मियों के इस्तीफे की खबर आई। जम्मू से सुनील भट्ट के साथ अशरफ वानी, श्रीनगर, आज तक।
उनतीस सितंबर को सर्जिकल स्ट्राइक्स हुए थे, दूसरी सालगिरह करीब है, सियासत छिड़ गई है। जी हाँ, दरअसल यू जी सी ने तमाम विश्वविद्यालयों को, उच्च शिक्षण संस्थानों को ये कहा था कि सर्जिकल स्ट्राइक डे मनाया जाए। कांग्रेस आरोप लगा रही है कि बी जे पी सर्जिकल स्ट्राइक का भी अब सियासी फायदा उठा रही है।
सर्जिकल स्ट्राइक अट्ठाईस सितंबर दो हज़ार सोलह की रात जब हमारे जांबाजों ने पाक अधिकृत Kashmir में घुसकर आतंक के ठिकानों को तहस नहस कर दिया था और इस एक्शन में कई आतंकवादी भी मारे गए थे, जबकि हमारे एक भी कमांडो का बाल भी बांका नहीं हुआ। उनतीस सितंबर की सुबह हमारे सारे कमांडोज सर्जिकल स्ट्राइक को अंजाम देने के बाद सुरक्षित अपनी सीमा में लौट आए थे। अब यू जी सी ने देश भर के विश्वविद्यालयों और उच्च शिक्षण संस्थानों को सर्जिकल स्ट्राइक दिवस के रूप में मनाने का फरमान जारी कर दिया है। यू जी सी के इस फरमान में आखिर क्या लिखा है, आइए आपको बताते हैं। इस फरमान में कहा गया है कि देश के सभी विश्वविद्यालय और उच्च शिक्षण संस्थान उनतीस सितंबर को सर्जिकल स्ट्राइक दिवस मनाएं। सुरक्षा बलों को अपना समर्थन देने के लिए उन्हें ग्रीटिंग कार्ड भेजा जाए। सभी विश्वविद्यालयों की एन सी सी की इकाइयों को उनतीस सितंबर को विशेष परेड का आयोजन करना चाहिए, जिसके बाद एन सी सी के कमांडर सरहद की रक्षा के तौर तरीकों के बारे में उन्हें संबोधित करें। विश्वविद्यालय सशस्त्र बलों के बलिदान के बारे में छात्रों को संवेदनशील करने के लिए पूर्व सैनिकों को शामिल करके संवाद सत्र का आयोजन कर सकते हैं। इंडिया गेट के पास उनतीस सितंबर को एक मल्टीमीडिया प्रदर्शनी का आयोजन किया जाएगा। इस तरह की प्रदर्शनियों का आयोजन राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों, अहम शहरों, समूचे देश की छावनियों में किया जा सकता है।
उनतीस तारीख जबकि सर्जिकल स्ट्राइक की सेकंड एनिवर्सरी है, उस दिन एन सी सी की विशेष परेड हो और एन सी सी के अधिकारी समझाए स्टूडेंट्स को कि किस तरह से देश की रक्षा होती है और सेना कैसे देश का रक्षा करती है।
सर्जिकल स्ट्राइक पर यू जी सी के इस फरमान के बाद सियासत गर्मा उठी है। कांग्रेस ने मोदी सरकार पर सर्जिकल स्ट्राइक के राजनीतिकरण का आरोप लगाया है।
कल को कहे कि मोहन भागवत जी का जन्मदिन मनाना है तो वो भी एक डायरेक्टिव हो जाएगा यू जी सी से। इनके पीछे मकसद ये है कि एक राजनीतिक फायदा उठाने की मानसिकता की सोच कि किसी तरीके से एक ऐसा ऐसा काम किया जाए को जनता को ये दिखाया जाए कि ये जो सर्जिकल स्ट्राइक हुई है उसके बारे में मैं मेरिट्स पे कुछ नहीं कहना चाहता, ये मोदी जी की वजह से हुई है। और हालांकि जो जो भी सर्जिकल स्ट्राइक का श्रेय है वो तो आर्मी को जाना चाहिए।
और इसमें किसी को कंपल्शन नहीं है, लेकिन बहुत हजारों लाखों छात्र सुनते हैं, सुनना चाहते, उन्हीं के सुझाव से हमने ये किया है। और दूसरा है कि ये जो विपक्षी दल कुछ कह रहे हैं कि इसमें राजनीतिकरण है, इसमें सेना का गौरव बढ़ाने का ही काम है, इसमें कोई भी राजनीति नहीं है।
यू जी सी का फरमान आने के बाद विश्वविद्यालयों में भी हलचल मच गई है। कुछ विश्वविद्यालयों के छात्र संगठन विरोध में हैं। जे एन यू में इस मामले में अभी से टकराव के हालात बन रहे हैं। जे एन यू के कुलपति एन जगदीश कुमार कह रहे हैं कि धूमधाम से मनाएंगे सर्जिकल स्ट्राइक, तो छात्र संघ अध्यक्ष के इरादे कुछ और ही हैं।
ऐसा कुछ नहीं, हमारा जे एन यू में तो आ, सब स्टूडेंट्स, फैकल्टी, स्टाफ सब लोग इसको सपोर्ट करेंगे। हम बहुत अच्छी तरफ से ये प्रोग्राम को हम कंडक्ट करेंगे।
फिर सच में ही सर्जिकल स्ट्राइक डे मनाना चाहिए, क्योंकि जब से हमारा वाइस चांसलर आया है उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक कर दिया एम फिल पी एच डी सीटों के साथ, तिरासी परसेंट सीट कट हुआ है। उसके चलते चलते रिजर्वेशन के ऊपर भी सर्जिकल स्ट्राइक हुआ है, रिजर्वेशन इंप्लीमेंट हो ही नहीं रहा है।
सर्जिकल स्ट्राइक पर सियासत की बात नई नहीं। सर्जिकल स्ट्राइक के बाद जहां सरकार अपनी पीठ थपथपा रही थी, वहीं ऐसे संवेदनशील मुद्दे पर सियासी दलों ने सेना से सबूत भी मांगे थे। कांग्रेस ने इसे सेना का गौरव बताया तो बी जे पी ने इसे मोदी के छप्पन इंची सीने की बहादुरी से जोड़ने में कोई कसर नहीं छोड़ी। अब सर्जिकल स्ट्राइक डे के फरमान के बाद एक बार फिर सियासत गरमाई हुई है। दिल्ली में आशुतोष मिश्रा के साथ आज तक ब्यूरो।
जरा अन्य खबरों पर अब चलते हैं। गौरक्षा, वैसे भी बी जे पी के एजेंडे में गौरक्षा तो है ही, लेकिन उत्तराखंड सरकार दस कदम आगे बढ़ गई है। जी हां, बाकायदा आज सदन में प्रस्ताव पारित किया गया है कि गाय को माता नहीं राष्ट्रमाता बना दिया जाए। अगर केंद्र से ये मान लिया जाता है तो फिर वाकई उत्तराखंड में गाय माता नहीं राष्ट्रमाता मानी जाएगी।
अब तक बच्चे यही पढ़ते आए थे कि गाय माता है, लेकिन लगता है कि अब गाय माता नहीं राष्ट्र माता भी कही जाएगी। जी हां, उत्तराखंड विधानसभा से यह विधेयक पारित हो गया है जिसमें गाय को राष्ट्र माता कहा गया। सूबे के पशुपालन मंत्री रेखा आर्य ने विधानसभा में विधेयक पेश किया और फिर सदन ने प्रस्ताव को सर्वसम्मति से पारित कर दिया।
मुझे खुशी है कि पशुपालन मंत्री रहते हुए मुझे ये संकल्प लाने का अवसर मिला और खुशी इस बात की भी है कि ये संकल्प सर्वसहमति से जो है पारित हो गया और जल्दी ही जो है वो केंद्र को भेजा भी जाएगा।
हिंदुत्व पर ललचाई नजर टिकाई कांग्रेस इस प्रस्ताव का विरोध भला कैसे करती, लिहाजा विधानसभा में सरकार के प्रस्ताव के साथ खड़ी रही और हल्के से ही सवाल भी दाग दिए।
और ये बड़ा खुशी का विषय है, लेकिन इसके साथ साथ आ, मेरा ये कहना है कि हम लोगों को अपने सामाजिक दायित्वों को स्वीकार करते हुए जो सामाजिक संगठन इनकी मांग कर रहे हैं वो वास्तव में ज़मीन पर गौ सेवा में जुटे हैं। इसको खाली कागजी और विधानसभा का मुद्दा न बनाएं।
भले ही उसके सवाल मौलिक हों, लेकिन यहां किसे पड़ी है कि गाय सड़कों पर आवारा घूमे या ना घूमे। यहां तो दोनों ही पार्टियों के लिए गाय का मामला सियासी ज्यादा है। दिलीप सिंह राठौड़, देहरादून, आज तक।
और अब बात उस तूफान की जिसने ओडिशा को परेशान कर दिया है। जी हां, दाय नाम का ये तूफान जिसकी वजह से भारी तबाही हो रही है। उत्तर भारत में भी तेईस और चौबीस सितंबर के लिए अलर्ट घोषित किया गया है।
देश में आई दाय नाम की तबाही, दाय नाम के साइक्लोन ने ढाया कहर। ओडिशा में दाय की दहशत से कांप उठे लोग। चक्रवाती तूफान दाय से आई ओडिशा में बाढ़। अब छह राज्यों पर मंडराया दाय का खतरा। पंजाब, हरियाणा, यू पी, उत्तराखंड, हिमाचल में अलर्ट। तेईस और चौबीस सितंबर को भयंकर बारिश की चेतावनी। बंगाल की खाड़ी से एक चक्रवाती तूफान उठता है और दहशत बनकर आगे बढ़ने लगता है। सबसे पहले जिस दिशा में यह चक्रवाती तूफान चलता है उसका पहला पड़ाव ओडिशा होता है। तमाम मौसम वैज्ञानिक इस चक्रवाती तूफान की चर्चा करने लगते हैं। किसी को पता नहीं होता कि इस तूफान के पीछे कितनी बड़ी तबाही छिपी है। जैसे ही यह तूफान बंगाल की खाड़ी से उठा, म्यांमार ने इसको नाम दिया दाय और शुरू हो गई दहशत की कहानी। ओडिशा के लिए गुरुवार की रात खतरे की रात थी। लोग डरे हुए थे, वैज्ञानिक डरे हुए थे। ओडिशा के सी एम नवीन पटनायक से लेकर वहां का प्रशासन भी हाई अलर्ट पर था। पता नहीं दाय नाम की आफत कितनी बड़ी होने वाली। और ये चक्रवाती तूफान शुक्रवार सुबह ओडिशा में गोपालपुर के पास समुद्री तट को पार कर गया। इस तूफान से ओडिशा में जो हुआ, पहले उसकी तस्वीरें आपको दिखाते हैं। जी हां, ओडिशा के मलकानगिरी में मूसलाधार बारिश के साथ बाढ़ आ गई। इस तूफानी आफत में इतना पानी बरसा कि अस्पताल लबालब हो गए। आप देख सकते हैं कैसे ओडिशा के मलकानगिरी में यह अस्पताल डूबा हुआ है। लोग दुकानें बंद करके भागने लगे।
सड़कों पर सैलाब ही सैलाब है। ये देखिए बस्तियों में कैसे बाढ़ तांडव मचा रही है। खेतों में पानी भर गया है। बारिश इतनी तेज थी कि डैम फुल हो गया, जिसके चलते डैम के दो गेट खोलने पड़ गए। ओडिशा में अभी भी हालात कुछ ऐसे हैं कि तेज हवाएं चल रही हैं। ओडिशा के मलकानगिरी, रायगढ़, कालाहांडी, कोरापुट, गजपति, गंजाम, खोरधा, नयागढ़ और पुरी जिले सबसे ज्यादा प्रभावित हुए हैं। ओडिशा के इन जिलों में जबरदस्त बारिश हो रही है। अगले चौबीस घंटे अभी ओडिशा के लिए भारी हैं। दाय तूफान ओडिशा में गोपालपुर के पास समुद्र तट से गुजरा तो वैज्ञानिकों ने राहत की सांस ली, क्योंकि इसकी रफ्तार उतनी नहीं थी जितनी वो सोच कर बैठे थे। ऐसे में ओडिशा में बाढ़ और बारिश को छोड़कर बहुत बड़ी तबाही नहीं मची।
अभी जो हमारा रेनफॉल स्टेटस मिला है यहाँ मालकानगिरी, कोरापुट, हाँ, mainly southern districts plus northern Balasore, इसमें भी जैसा हम लोग बताया था नॉर्थ कोस्टल का उस उस तरह से रेन हुआ है। मैक्सिमम रेनफॉल मालकानगिरी में ही है।
ओडिशा से भले ही दाय का खौफ गुजर गया, लेकिन दाय का खतरा अब उत्तर भारत की तरफ बढ़ रहा है। मौसम विभाग ने तेईस और चौबीस सितंबर के लिए हरियाणा, पंजाब, उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश के लिए चेतावनी जारी की है।
ट्वेंटी थर्ड और ट्वेंटी फोर्थ को नॉर्थ वेस्ट इंडिया में जैसे north Haryana, Punjab, Himachal Pradesh, north west U P and Uttarakhand में heavy to very heavy rainfall हो सकता है। आइसोलेटेड प्लेसेस में एक्सट्रीमली हैवी रेनफॉल भी हो सकता है।
मानसून की बारिश और कुदरत के कहर से पहाड़ उबरे भी नहीं हैं कि एक और बड़ा खतरा खड़ा हो गया है। आपने पिछले दिनों में देखा कि कैसे उत्तराखंड और हिमाचल में पहाड़ दरक रहे थे, कुदरत के कहर से टूट टूट कर गिर रहे थे। मूसलाधार बारिश उत्तराखंड में तांडव मचा रही थी। सैलाब में कारें तिनके की तरह बही जा रही थी। अब एक बार फिर से पहाड़ों पर आफतकाल लगने जा रहा है। मौसम विभाग लोगों को आगाह कर रहा है, अगर आप पहाड़ों पर घूमने का मन बना रहे हैं तो सावधान, पहाड़ों पर तेईस और चौबीस सितंबर को भयंकर बारिश हो सकती है।
आज हम वार्निंग इशू किए हैं पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ और north west U P, Himachal Pradesh और उत्तराखंड के लिए हम heavy to very heavy rainfall, extremely heavy rainfall उम्मीद कर रहे हैं, इसलिए वार्निंग दे रहे हैं।
चक्रवाती तूफान दाय की दहशत से अभी तक ओडिशा डर रहा था, अब पूरा उत्तर भारत खौफ खा रहा है। पता नहीं तेईस और चौबीस सितंबर को क्या होने वाला है।
उड़ीसा में साइक्लोन दाए की वजह से कई इलाकों में झमाझम बारिश हुई है। साइक्लोन दाए अब कमजोर सिस्टम में तब्दील हो चुका है, लेकिन इस सिस्टम का असर उत्तर भारत तक देखा जाएगा। उत्तर भारत में जब ये सिस्टम पहुंचेगा तब यहाँ पर एक वेस्टर्न डिस्टर्बेंस आ रहा होगा, जिसके साथ इसका इंटरेक्शन होगा और इस वजह से हम कह सकते हैं तेईस और चौबीस तारीख को पहाड़ी इलाकों समेत मैदानी इलाकों में बारिश होने की संभावना मौसम विभाग जता रहा है। चूंकि इंटरेक्शन हो रहा है, इस वजह से मौसम विभाग ने उत्तराखंड और हिमाचल के तमाम इलाकों में तेईस और चौबीस तारीख को भारी से बहुत भारी बारिश होने की चेतावनी भी जारी की है। कैमरामैन सत्या के साथ सिद्धार्थ, दिल्ली, आज तक।
इधर मौसम से चेतावनी है, उधर गिर के लिए कौन सी चेतावनी दी जाए, क्योंकि गुजरात का गिर शेरों के लिए कब्रगाह बन रहा है। ग्यारह दिन बारह शेर मर गए हैं। इन्फेक्शन, आखिर कौन सा इन्फेक्शन, कैसा इन्फेक्शन और उसका इलाज क्यों नहीं, मौत क्यों हो रही है शेरों की?
खतरे में जंगल का राजा, ग्यारह दिन में मारे गए बारह शेर। गुजरात का गिर बना शेरों की कब्रगाह। जंगल का राजा शेर, जिसकी एक झलक देखने के लिए लोग खींचे चले आते हैं। जंगल का राजा शेर, जिसकी दहाड़ सुनकर रूह कांप उठती है। इस जानवर के प्रति रुझान इंसान का हमेशा से रहा है। शेर से एक खास रिश्ता रहा है। तो हिंदुस्तान में शेरों की संख्या बढ़ाने, इन्हें शिकार से बचाने के लिए भी उपाय किए जाते रहे हैं। लेकिन अब जो खबर सामने आई है वो सारी कोशिशों पर पानी फेरने वाली है। जंगल का राजा शेर गिर में सुरक्षित नहीं है। जी हां, सही सुना आपने। शेरों के लिए मशहूर गुजरात के गिर में एक के बाद एक बारह शेर मारे गए हैं। हालांकि गिर का जंगल दुनिया का अकेला ऐसा जंगल है जहां एशियाई बब्बर शेर पाए जाते हैं। एक हजार चार सौ तेरह वर्ग किलोमीटर में फैले इस जंगल में शेर पूरी तरह सुरक्षित भी माने जाते हैं। तो फिर अचानक ऐसा क्या हुआ कि यहां के जूनागढ़ में ग्यारह दिन में बारह शेर बेमौत मारे गए? फॉरेंसिक रिपोर्ट से पता चला है कि ज्यादातर शेरों की मौत कुदरती है। चार शेरों की मौत फेफड़ों और लीवर में वायरल इन्फेक्शन के कारण हुई है। हालांकि ये एक बीमारी है जिसे फेलाइन ल्यूकेमिया भी कहते हैं। यही नहीं, कुछ शेरों की मौत की वजह आपसी लड़ाई भी बताई जा रही है। तो आपको बता दें कि मरने वाले शेरों में छह शावक भी थे।
ये जो डेथ हुई है उसका पोस्टमार्टम का जो हमें जानने को मिला है उसके मुताबिक उसके जो विसेरा है, लंग का पार्ट है जिसको फेफड़ा बोलते हैं, तो उसके अंदर इन्फेक्शन पाया गया है सभी के अंदर। तो सभी का जो डेथ का जो रीज़न है वो इन्फेक्शन है। और कुछ एनिमल्स में ये जो लंग का इन्फेक्शन है वो दूसरे ऑर्गन्स में भी फैला हुआ मिला हुआ है, किडनी और उसके अंदर, तो वो इन्फेक्शन ज़्यादा सीवियर हो गया है। तो अब ये इन्फेक्शन का कोज क्या है वो देखने का अभी बाकी है।
जाहिर है मामला गंभीर है, लिहाजा इस दिशा में जांच शुरू कर दी गई है। एहतियात के लिए इलाके के दूसरे शेरों को पकड़कर उनके खून के नमूने लिए जा रहे हैं। शेरों को एंटीबायोटिक दवाएं भी दी जा रही हैं, निगरानी रखी जा रही है। तो पूरे गुजरात से शेर विशेषज्ञों और वेटनरी डॉक्टरों को बुलाया गया है ताकि जंगल के राजा की जान बचाई जा सके।
जबकि वो मेल है फीमेल है, वो अपने आप वो मीटिंग में लेने के लिए, खुराक के लिए सभी मतलब जो बच्चे होते हैं छोटे छोटे उसको मार देते हैं। तो इन फाइट में तीन जानवर की मौत हुई है, मतलब तीन शेरों की मौत इन फाइट में हुई है। और जो बाकी के तीन जो शेर है वो उसका मतलब एक दो दिन हो गए थे डेड बॉडी के, तो उसमें मतलब परफेक्ट जो रीज़न है वो हम नहीं जान सके थे। तो उसका जो सैंपल है वो हमने कलेक्ट करके दांतीवाड़ा और जूनागढ़ वेटरनरी कॉलेज में उसके सैंपल पैथोलॉजी विभाग और माइक्रोबायोलॉजी विभाग में भेज दिए हैं।
वैसे आपको ये तस्वीरें तो याद ही होंगी। शेरों के साथ खिलवाड़ की ये तस्वीरें गुजरात के गिर और अमरेली की ही हैं, जिस इलाके से फिलहाल शेरों के मारे जाने की खबर आई है। तो क्या जंगल के राजा के साथ कोई अनहोनी हुई है? शेर इंसानी दखल की वजह से मारे गए हैं? सवाल तो उठेंगे।
वन विभाग ने एक अच्छा प्रयास किया है कि उन सभी एनिमल का एक पैनल पी एम किया है, जिससे उसके डीप में जाके उसकी जांच कर सके और उसके विसरा भी भेजे हुए हैं लेबोरेटरी में, जिससे किस वायरस से या बैक्टीरिया से ये इन्फेक्शन हुआ है वो पूरे पूरी हंड्रेड परसेंट जांच कर सके और उसके आधार पे उसकी ट्रीटमेंट हो सके।
वैसे एक अनुमान के मुताबिक गिर में सात सौ शेर हैं, लिहाजा ये शेर जिंदा रहें, आजाद रहें, इसकी तस्दीक कर लेना बेहद जरूरी है। तो उतना ही जरूरी है इन शेरों की मौत की असली वजह का पता लगाना। और अगर इसमें दोष कुदरत का नहीं इंसान का है तो फिर कार्रवाई और एक्शन भी उतने ही जरूरी है। आज तक ब्यूरो।
लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।